हाई गाईज वेलकम तो माई यूटूब चैनल लक्षे एंड ये आई वेलकम यूटूब चैनल ये वीडियो जो मैं बना रहा हूं ये आपको टीएस एंट्री नॉटिफिकेशन आउट हो चुका है उसके रिगार्डिंग ये वीडियो है और आप देख रहें कि इतनी सारी आपको डिफेंस फोर्सेज में जाने को मिल रही है रिसेंटली टैन प्लस टू नेवी एंट्री का फॉर्म आया था और अभी टीएस एंट्री का भी फॉर्म रिलीस कर दिया है और एंड ये तो आपके पास है ही मतलब बार्मी के जस बाद ही आप तीन तरीके से ऑफिसर ब ये होती है ठीक है टीएस टेकनिकल एंट्री स्कीम और ये बेसिकली आर्मी के लिए होती है मतलब इसे आप एर फोर्स और नेवी में जॉइन नहीं कर सकते हो ये पर्टिकुलर्ली आर्मी के लिए ही होती है तो इसका फॉर्म आजी निकला है कब से स्टार्ट हो रहा है ये basically 7 तारिक से इसका form start हो जाएगा और 8 तारिक तक इसका form भरा जाएगा मतलब पुरा एक महिने के लिए window open रहेगी एक बड़ा changes जो इसमें हमें इस बार देखने को मिला है TS के form में पहले हम इसको क्या कहते थे SSB without written मतलब जिस बच्चे ने 12th class में महनत की है और 12th class में उसकी higher percentage है उसकी percentage अच्छी है तो वो क्या होता है direct SSB दे देता था इसमें minimum percentage जो इन्होंने दिया है वो 60% है जैसे 10 plus 2 BTEC entry का 70% अब ये minimum percentage है किसमें PCM में अब ये मत मानना है कि आपकी pass 60% है, 61% है तो आप SSB दे ही सकते हो आप form fill कर सकते हो उसके बाद cut off लगेगी वो कितने पे जाती है वो depend करता है how many students apply बट एक नई चीज जो इसमें add की गई है J.E.Mence 2021 के paper को इसमें compulsory कर दिया है ये ऐसा पहली बार हुआ है ये ऐसा पहली बार हो रहा है TS entry में क्योंकि इससे पहले सिर्फ number के marks के basis पे ही होता था थोड़ा सा इस बार इसको competitive बनाया है कि जो बच्चे जिनोंने TS का form बरना चाहते हैं वही बर सकते हैं जो basically जिनोंने J.E.Mence का paper दे रखा है तो पहले ऐसा नहीं होता था पहले सिर्फ Navy B.Tech entry में होता था बट basically ये जो दोनों entry है ये दोनों entry क्या कराती है आपको B.Tech कराती है वो Navy में और ये army में तो इसलिए J.E.Mence के paper को क्या है compulsory mandatory यहां पे कर दिया है तो एक short notification है तो इसका minimum age क्या है मतलब इसमें भी वही साड़े 16 से और साड़े 19 तक आप apply कर सकते हो मतलब 16 and half to 19 and half आप apply कर सकते हो तो guys जैसे ही form निकलते हैं आप इसके form भर दीजीगा कोई भी इससे regarding doubt है comment box में डाल दीजीगा कोई भी doubt है form से related qualification से related eligibility से related ठीक है कोई भी important चीज है तो ये मुझे बता दीगे ठीक है comment में डाल दीजीगा इसका link आपको साड़ तर इक्टिवेट हो जाएगा जो भी बच्चे eligible है ठीक है वो इसका form भर दीजीगा क्योंकि एक maulis मतलब opportunity आपके पास है NDA तो है ही है बट ये भी NDA से कम नहीं है ठीक है NDA में आप battle entry from 7 October to 8 November ठीक है और दूसरा JMAN 2020 has been mandatory ठीक है तो जिन्होंने apply किया है क्या cut off है क्या है इसके बारे में हम जानेंगे next video में क्योंकि अब इसके बारे में कुछ भी बताया नहीं गया है ठीक है बस आपके 12 में 60% होने चाहिए PCM में overall 12 में नहीं सिर्फ physics, chemistry और math में जोड लीजिए तीनों में 60% से जादा बन रहे हैं और आपने JMAN दिया है तो आप इसका form बर सकते हैं ठीक है इसका preparation करने के लिए आप इसका preparation कहां से कर सकते हैं तो SSB का preparation आप unacademy से कर सकते हैं और बहुत सारे जो SSRs हैं जिन्होंने पहले काम किया है different different boards में वो आपको यहाँ पर guide कर रहे हैं इसके लिए अभी आपको एक exclusive offer भी चल रहा है कि यदि आप return का subscription लेते हैं तो SSB आपको इसमें free मिलेगा और यह सिर्फ कल तक है तो आप इसको enroll कर सकते हैं क्योंकि कल के बाद it might be increase in the price so please go for the subscription and use the code SS30 ठीक है वीडियो के बारे में कोई भी doubt है related कोई भी doubt है comment box में डाल दीजिए I will check the doubt ठीक है यहाँ से आप unacademy install app करके मेरे साथ पढ़ सकते हैं ठीक है Thank you very much PDF के लिए आप यह जोइन कर सकते हैं मिल दे ने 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 वीडियो में